आज का ये वीडियो काफी important होने वाला है जो लोग भी option trading करते हैं, option buying या selling करते हैं या stocks में swing trading करते हैं तो क्या है सभी के लिए ये topic है मेरा आज का कि हम कैसे identify करें कि market अब यहां से कहां से correct होने वाली है, कहां से बुल्डर ना आएगा, कहां से market में selling pressure आएगी, वो हम identify दोस्तो वीडियो बने रहे हैं, काफी important मैं चीज बताने वाला हूँ आपको, तो देखी क्या मैं discuss करने वाला हूँ, और यहां पर सबसे पहले देखेंगे, तो मैं इसको फुरा back कर लेता हूँ, ताकि आपको पूरा दिखे clear, दोस्तो यहां पर देखेंगे, निप्टी का support लेते हैं, तो इससे यह पता चलता है, moving average का बहुत बड़ा impact है, जैसा कि देख रहे हैं पिछले chart पे, तो अभी का scenario क्या है, अभी फिलाल current का scenario यह है, कि market जो है, कहां पर high लगा का चुका है, यह देखिए, market का high देखेंगे, तो 19,991 रुपे का high लगा चुका है, तो almost 20, 20,000 को touch कर चुका है, market, market 20,000 को touch कर चुका है, तो resistance level है, 20,000 का, और यहां पर देखेंगे, तो कोई भी candle जो है, इसके ऊपर sustain नहीं कर रही है, लगातार एक red candle के साथ market में closing देखने को मिल रही है, अब market बहुत ही अच्छे label पर sustain कर चुका है, देखेंगे, यहां पर तो जैस सब हर जगा जो है, आपको support लेता हुआ दिख रहा है, तो अभी का condition में भी वही formation हो रहा है, अब यहां पर important क्या चीज़ है, जो कि मैं बताने वाल हूँ और आपको क्या चीज़ फॉलो करना है, वो चीज़ समझ लीजिए, सबसे पहले क्या करना है आपको दूसरों, इस candle के high को, high को mark कर देना है, है ना, one second, इसको यहां कर देता हूँ, इस candle के high को और इसी candle के low को mark कर देना है, one second, इस candle के low को मैं mark कर देता हूँ, है ना, थोरा से इसको नीचे कर लेंगे, हाँ, दोस्तों यहां पर कुछ इस तरह से आपको कुछ कर लेना है, mark कर लेना है, अब क् candle को ही आपको देखना है कि market जब भी इस range को breakout या breakdown करती है तो उसी तरफ हमको trade लेना है अगर let's say यहाँ पर market क्या करती है green candle बनाती है sustain करके इस candle के high को break करती है तो हम यहाँ पर क्या समझेंगे कि market में जो है overall जो uptrend ही बना हुआ है market यहाँ से उपर गया फिर रिटेस लिए फिर आप उपर जागा इस तरह से कुछ pattern बनेगा तो जो लोग भी strategy बना के जैसे बहुत लोग buy करते हैं option को है ना तो उस basis पे आप कर लेते हैं trade तो आपको benefit होगा आप जो bottom पे खड़ देंगे है ना अच्छी खासी panic selling देखने को मिलेगी तो यह रहा आज का मेरा view आज का मेरा topic जिसमें की अभी काफी सारे लोगों को help मिलेगा इस वीडियो से क्योंकि बहुत सारे लोग को जो है identify नहीं करना आता है कि कि किस तरह से market को identify करें तो लोग क्या है कहीं कहीं पर बाइंग कर लेते कहीं पर सेलिंग कर लेते पोजिशन कहीं पर बना लेते हैं अभी मार्केट ऐसे जगाप है ना कुछ भी हो सकता है यहां से अगर यहां से उपर ब्रेक आउट देगा तो वैलन गूड है मार्केट में क्या हुआ एक पूल बैक आया रिटेस्ट के लिए फिर उपर जाएगा इस तरह से कंफर्मेशन बन सकता है और या दूसरा क्या हो सकता इसके नीचे जैसे क्लोजिंग देगा तो एक पैनिक सेलिंग आएगी जो कि यहां तक आपको देखने को मिलेगी तो उमीद करता हूँ आज का यहीं सेशन आपको अच्छा लग कर दिएगा और चैनल पर पहले बेर विजिट कर रहे हैं जरू सब्सक्राइब कर लिजिएगा देने मादस्तों